विश्वास जितने के लिए पूरी जिंदगी लग जाती है लेकिन उसे तोड़ने के लिए एक पल ही काफी होता है नमस्कार दोस्तों मैं जोतिस आचार्य वासुदव मिसरा आपका अपने चैनल भविश्य वारी पावर आप दे लॉड में हर्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों आज का यह जोतिस का कार्यक्रम आप लोगों के लिए याने की वृष्चिक रासी वालों के लिए बेहद ही जादा खास और विसेश कार्यक्रम साबित होने वाला है गोचर कुंडली में जब किसी भी प्रकार से राजयोग का निर्माड होता है तो कुछ बेहतर और सकरात्मक परिणाम की प्रापती होती है और ऐसा ही प्रभाव आज से लेकर आने वाले 25 मार्च तक गोचर कुंडली के माध्यम से आप के लिए देखने को मिलेगा जी हाँ गोचर कुंडली में एक नहीं दो नहीं बलकि पूरे 30 साल के पस्चात एक अदभूद राजयोग का निर्माड हुआ है और यह राजयोग आने वाले 25 मार्च तक आप के लिए प्रभावी रहेगा इस राजयोग का निर्माड जिन ग्रहों के द्वारा किया जा रहा है अगर यह तिनों के तिनों ग्रह आपकी जन्म कुंडली में बलवान है इनकी प्लेस्मेंट अच्छी है तो समझ जाईए आने वाला 25 मार्च तक का समय आप के लिए किसी स्वरणिम समय से कम साबित नहीं होगा भले ही यह राजयोग जादा दिनों के लिए ना बन रहा हो लेकिन फिर भी 30-35 दिनों में ही इस राजयोग के अद्भूत प्रभाव से आपका पूरा का पूरा जीवन बदल जाएगा आप कह सकते हैं कि यह राजयोग आपकी जीवन में कुछ बड़ा बदलाव करने के लिए आया है क्योंकि जिन तिन ग्रहों के द्वारा इस राजयोग का निर्मार किया जा रहा है यह तिनों के तिनों ग्रह अगर किसी की कुंडली में बलवान हो जाते हैं तो फिर अन्य ग्रह थोड़े कमजोर भी हो जाए तो कोई फरकर नहीं पड़ता क्योंकि ये तीनों के तीनों ग्रह जातक को उसके जीवनकाल में सब कुछ प्रदान कर देते हैं इसलिए जब भी इन तीनों ग्रहों का किसी भी प्रकार से कॉम्बिनेशन होता है तो यह अपना सर्वसरेश्ट और सकरात्मक परिणाम देने के लिए बाध्य हो जाते हैं एतो ऐसे में बड़ी सहजता और इस पश्टता के साथ जानने का प्रयास करेंगे की यह राजयोग आपकी जीवन में क्या कुछ बड़ा परिवर्तन करने वाला है जी हाँ इस राजयोग के प्रभाव से किन-किन छेत्रों में आपको विशेश रूप से लाब और सफलता की प्राप्ती होगी तो वहीं किन-किन बातों का और कौन-कौन सी सावधानी आपको विशेश रूप से इस राजयोग के दर्मियान रखनी होगी ताकि सकरात्मक परिणाम की प्राप्ती में जो आपको जबरदस्त तरीके से होने वाली है उसमें कोई बाधा उत्पन्न न हो जाए इसलिए कुछ साउधानी भी आपको रखनी आवस्दक है साथ ही साथ इस राज्योग के प्रभाव को अपने लिए और जादा बहतर बनाने के लिए क्या सामान्य और सरल उपाय आपको करना चाहिए इन तमाम प्रकार के प्रस्णों के उत्तर आज के इस कार्यक्रम में आपको एक-एक करके बताएंगे इसलिए कार्यक्रम को बिना मिस के अंत तक देखने का प्रयास कीजे ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो और आप हर एक चीज को बड़ी सहजता के साथ समझ जाए और अगर आप अपनी जन्म कुंडली पर हमसे परामर्स लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और वीडियो के अंदर आपको हमारा वाट्सअप नंबर मिल जाएगा जहां से आप वाट्सअप करके अपनी जन्म कुंडली का विश्तार पुरुवक अध्यन करव अवस्था में और 20 फरवरी को मकर रासी से निकल कर बुद्ध महराज कुंभ रासी में आए हैं तो ऐसे में 20 फरवरी से कुंभ रासी में सनी, सूर्य और बुद्ध इन तीनों ग्रहों के द्वारा इस राज योग का निर्माण किया जा चुका है और आने वाले 25 मार्च दो 2024 तक यह राज योग आपके लिए प्रभावी रहेगा देखिए यह राज योग आपकी जीवन में आपको अदभूत परिणाम प्रदायक साबित होगा क्यों क्योंकि इस राज योग को बनाने वाले ग्रह बेहद ही जादा बलवान और मजबूत हैं अभी गोचर कुंडली में तो कैसे देखिए सबसे पहले तो सनी अपनी खुद की मुल्त रिकोंड रासी कुम्भ रासी में गोचर करते हुए अपने आपको बलवान बनाए हुए हैं वहीं ग्रहों के समराठ सुर्य दिव सनी के घर में गोचर करते हुए सनी के द्वारा बल की प्राप्ति कर रहे हैं और यहां पर सूर्य की जो मित्र ग्रहा है याने की मंगल गुरु और चंद्रमा ये तीनों के तीनों ग्रह भी अभी गोचर कुंडली में बलवान ही है साथ ही साथ यहां पर सूर्य को राहु का और बुद्ध का भी बलप्राप्त हो रहा है तो ऐसे में यहां सूर्य प्राकरम का कारग्रह मंगल भी उच्चे रासी में है और कहीं न कहीं इस समयाओधी में आपके लिए राहू और केतु की प्लेस्मेंट अच्छी ही कही जा सकती है इस राज योग के मामले में तो ऐसे में यह समय आपके लिए इतना बेहतरिन और सकरात्मक परिणाम प्रदाय है चाउथा इस्थान किस चीच का होता है तो ऐसे मुल रूप से देखा जाए तो चाउथा भाव आपके सुखों का भाव होता है जी हाँ चाहे वह भौतिक सुख साधन हो या फिर मानसिक सुख इसके अलावा चाउथा भाव आपके मान सम्मान आपकी ख्याती और आपकी प्रसिद्धी के साथ ही रिष्टों में आपके माता का प्रतिनिधित्व करता इस्थान होता है तो कहीं न कहीं चतूर्थ भाव में पूरे 30 साल के पस्चात चतूर्थ भाव के स्वामी सनी देव और कहीं न कहीं आपके कर्म भाव के स्वामी सूरिय अश्टम भाव के साथ ही एकादस भाव यानि की लाब भाव के स्वामी बुद्ध एक साथ मिल करके त्री ग्रही राज्योग का निर्मार किये हैं यह अपने आप में ही अद्भूत कहा जा सकता है वैसे तो जन्म कुंडली का हर भाव अपने आप में महत्वपुड है लेकिन चतूर्था इस्थान मुल रूप से आपके सुखों को बताता है तो ऐसे में यह राज्योग आपके भावतिक सुख साधन में जिहां भूमी, भवन, मकान, वहन इनसे संबंधित सुखों में बृद्धी करेंगे इसके अलावा देखा जाए तो अगर आपकी माता की सेहत में कोई समस्या थी तो उस समस्या से आपकी माता को राहत मिलेगी अगर आप इस समयाओ धी में अपनी माता के नाम पर कोई जमीन खरिते हैं कोई प्रॉपर्टी या फिर कोई मकान वाहन खरिते हैं तो समझ जाएए वह वस्तु आपके लिए फाइदेमंद साबित होगी। साथ ही साथ देखा जाए तो इस समया आउधी में जो जातक राजनिती के फिल्ड में एक्ट्व हैं, पॉलेटिस्यन है, उन लोगों को भी जनता का विशेश रूप से सपोर्ट प्राप्त होगा। फलतह उन्हें भी अपने कारिय छेत्र में विशेश रूप से सफलता की प्राप्ती होगी। देखा जाये तो सूर्य को सरकार का कारक, मान सम्मान और प्रसिद्धी का कारक माना जाता है। दसंभाव पर इस राज योग का पूरर प्राप्ती होगी। खास करके सरकार की तरब से आपको किसी पूरुसकार से पूरुसकृत किया जा सकता है वहीं दसंभाव पर इस राजयोग का पूरुण प्रभाव देखने को मिलेगा तो ऐसे में आपके कार ये छेत्र में इस राजयोग के प्रभाव से अवज से ही बड़ा परिवर्तन आपक जाब के कुछ नए मौखे प्राप्त होंगे कहीं न कहीं व्यापारियों के लिए भी इस समय को अत्यंतिस रिष्ट कहा जा सकता है आप किसी भी प्रकार से कोई भी बिजनेस व्यापार करते हैं समझ जाए इस त्रीग रही राजयों के प्रभाव से अवज से ही आपको अपन लाइप पार्टनर के करियर में भी बड़ा ग्रोथ करने वाला यह राजयों कहा जा सकता है वहीं देखा जाए तो लाब भाव के भी अधिपति मनते हैं यहाँ पर राजकुमार भूत तो ऐसे में आपकी जीवन में इस राजयों के प्रभाव से लाब के एक नहीं बलकि अ काफी हद तक कम करने का प्रयास करेगा फलतह आपको इस राजयों के प्रभाव से कम मेहनत में ही विशेश सफलता की प्राप्ति होगी यानि कि कुल मिला करके देखा जाए तो आप सभी ब्रिश्चिक रासी वालों के लिए यह राजयों जो पूरे 30 साल के पस्चात बना है अत्यन्त ही जादा प्रोफिटेबल साबित होगा फिर भी इस राजयों के प्रभाव को और जादा स्रेश्ट बनाने के लिए रोजाना सूरिय देव को जल में एक लाल रंग का पुष्प मिला करके उन्हें अर्गे प्रदान कीजिए और सूरिय नमसकार के साथ ही रोजान सूरिय देव के बीज मंत्र ओम घ्रेडी सूरिय नमह इस मंत्र का 108 बार 3 माला या फिर 5 माला जाप कीजिए साथ ही साथ रोजाना दसरत कृत सनी इस्तरोत और आदित्य हिर्दय इस्तरोत का पार्ट कीजिए आपके लिए यह राज्योग हर प्रकार से प्रोफिटेबल साबित होगा तो दोस्तों हमें उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए और ताजा एपिसोड में तब तक के लिए आप हमें इजाजत दी नमस्कार